इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Topirol 100 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल मिर्गी यानी कि दौरे का इलाज करने और माइग्रेन की रोकथाम के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल लेनोक्स गैस्टॉट सिंड्रोम यानी कि दुर्लभ लेकिन बचपन से शुरू होने वाला मिर्गी का गंभीर रूप के इलाज में भी किया जाता है। Topirol 100 Tablet को प्रतिदिन एक ही समय पर खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें और भले ही आप बेहतर महसूस कर रहे हों पर इलाज का पूरा कोर्स पूरा करें। अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक से दवा को बंद कर देने से सीजर दौरे की फ्रीक्वेंसी बढ़ सकती है। इस दवा के इस्तेमाल करने के दौरान आपके डॉक्टर सीरम बाइकार्बोनेट लेवल की नियमित निगरानी रखने की सलाह दे सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, स्वाद में बदलाव, थकान, डायरिया यानी कि दस्त, वजन घटना, भूख में कमी और याददाश्त बिगड़ना शामिल हैं। इससे मायोपिया या ग्लोकोमा जैसी नज़र की समस्याएं भी हो सकती हैं, इसलिए इलाज शुरू करने से पहले और उसके बाद नियमित रूप से आपकी आंखों की जांच करवाना महत्वपूर्ण है। आपको चक्कर आना और नींद आना का अनुभव हो सकता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं और मानसिक रूप से ध्यान केंद्रित करने वाले कोई काम न करें। अगर ये Side effects दूर नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।